तो अगर आपने फाइनली डिसाइड कर लिया है आपको Redmi का Note 12 परचेज करना है, आ, मैं जनवरी 2023 की बात कर रहा हूँ जब बिग सेविंग डेज चल रहा है, तो ये सारे ऑफर्स लगा के 22, 23 का आपको मिल सकता है। एंड मैं यहाँ पर एक स्किन यूज़ कर रहा हूँ Redmi के Note 12 Pro में, तो यहाँ पर जो स्किन्स है ऑलरेडी लाइव हो चुका है, क्योंकि ये ग्लॉसी फिनिश के साथ इसका जो कैमरा बम्प आता है एंड बहुत ज़्यादा डस्ट को अट्रैक्ट करता है, अच्छा नहीं दिखता है, तो आप स्किन लगा के इसे सॉल्व कर सकते हो। सारे एक्सेसरीज का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड I think अगर आपने सोच लिया अंडर 25,000 इसे परचेस करना है तो I think आपको रुक जाना चाहिए। एंड आपको इस सेल के सीज़न में 25,000 अंडर 25,000 आपको पता है कि यहाँ पर Nothing का फ़ोन 1 मिलता है। I think क्यों आपको नथिंग बाई करना चाहिए ओवर this one, मैं आपको इस वाले वीडियो में बताने वाला हूँ। एंड बहुत ईजी है, बहुत सिंपल है, ज़्यादा आपका दिमाग नहीं ख़राब करूँगा, कम कंफ्यूज नहीं करूँगा। एंड Nothing Phone 1 के लिए कोई एक्सेसरीज चाहिए तो link is in the description. Back cover, skins, ultra clear screen protectors, glyph light skins, सारा कुछ का लिंक सॉर्टेड है, डिस्क्रिप्शन में जाइए आपको मिल जाएगा। तो बिल्ड क्वालिटी से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर जो आ, मैं Redmi Note 12 Pro की अगर बात करूँ तो जो फ्रेम है वो प्लास्टिक का देखने के लिए मिलता है, फ्रंट एंड बैक में ग्लास है। बैक में कौन सा ग्लास है वो मेंशन नहीं है, बट फ्रंट में गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन देखने के लिए मिलता है, तो ठीक है, आ, अच्छा खासा देखने के लिए मिल जाता है। बट अगर मैं नथिंग की बात करूँ तो यहाँ पर मेटल का फ्रेम देखने के लिए मिलता है and front and back Gorilla Glass 5 का प्रोटेक्शन है एंड ये क्लियर डिज़ाइन के साथ आता है। And wireless charging and reverse wireless charging ये मेंशन नहीं करना चाहिए था, बट एक प्रीमियम फीचर है जो अंडर 25,000 ये ये सारे फीचर्स आपको लेने के लिए जो है ऑलमोस्ट 40,000 जो है खर्चा करना पड़ता है। एंड ये अगर 25,000 में मिल रहा है तो ये बहुत ज़्यादा प्रीमियम फीचर है। बट बिल्ड क्वालिटी के मामले में मेरे लिए सबसे प्रीमियम फ़ोन है Nothing Phone 1 अंडर 25,000, क्योंकि ये किसी भी 40-50 हज़ार के फ़ोन, इवन आईफोन जैसा ये फील आपको दे सकता है इन हैंड फीलिंग के मामले में। तो बिल्ड क्वालिटी इसकी कमाल की है एंड ये ऑलमोस्ट जो है बेस्ट डिज़ाइन स्मार्टफोन, ये सारे अवार्ड जो है 2020 का जीत चुका है, बहुत बड़े क्रिएटर्स ने इसे अवार्ड दिया दिया है। तो ये सारा कुछ देखने के लिए मिलता है। कैमरा के बारे में बात करते हैं, थोड़ा कंफ्यूजन होना चाहिए, जहाँ पर दोनों में ही सोनी का I M X seven six six है विथ ओ I S, जो प्राइमरी सेंसर की बात कर रहा हूँ। अल्ट्रा वाइड 50 मेगापिक्सल का नथिंग में मिल जाता है, 8 मेगापिक्सल का आपको यहाँ पर मिल जाएगा Redmi के Note 12 Pro में। फ्रंट कैमरा दोनों का ही 16 मेगापिक्सल का है। मैं 50 मेगापिक्सल का जो अल्ट्रा वाइड है उसका कंफ्यूजन क्लियर कर देता हूँ। बड़ा नंबर मतलब बड़ा अच्छा कैमरा ये तो नहीं है। तो नथिंग का 50 मेगापिक्सल का जो सेंसर है ये कभी भी नथिंग ऑप्टिमाइज नहीं कर पाई एंड ये किसी भी 8 मेगापिक्सल से आप डेफिनेटली कंपेयर कर सकते हो। कभी-कभी वो एक 8 मेगापिक्सल से भी बेकार का परफॉर्मेंस देता है। तो इसका 50 मेगापिक्सल इज़ ऑलमोस्ट जो है आप सोच लीजिए यहाँ पर नथिंग है, तो यहाँ पर एक ही सेंसर है पीछे में, यही मान के चले आप। बट इसका जो मेन सेंसर है बैक में तो उसकी ऑप्टिमाइजेशन बहुत बढ़िया है। इतने दिनों तक जितने भी सॉफ्टवेयर अपडेट्स आए हैं तो अच्छा खासा ऑप्टिमाइज़ करके दिया हुआ है। एंड इस ये जो है एच डी आर में आपको जो दिक्कत नहीं देता है। वेराज अगर मैं Redmi Note 12 Pro की बात करूँ, हालांकि अभी बहुत अपडेट्स नहीं आए हैं, बट इसका जो एच डी आर है ना, वो आप जो है उसे ऑटो है। पहला पहला बात तो यह है, यहाँ पर भी ऑटो ही देखने के लिए मिलता है। अगर नथिंग की बात करूँ तो एच डी आर भी ऑटो ही मिलता है। पहले क्या था, हम एच डी आर को फोर्स कर सकते थे, बट अभी नहीं कर सकते हैं। बट इसका जो ऑटो एच डी आर है कभी कभी काम करता है, कभी कभी काम नहीं करता है। तो आई थिंक ये बग है जहाँ पर आपको ये सारा कुछ जो है देखना पड़ेगा। जब आप ले रहे हो ना, आपका जो व्यू फाइंडर है वहाँ पर आपको देखना पड़ेगा कब वो एच डी आर का आइकन जो है येलो हो रहा है। अगर येलो है तो डेफिनेटली एच डी आर काम कर रहा है, बट वो फटाक से बंद हो जाता है एंड अच्छे खासे रिजल्ट्स नहीं आते। अगर आप पोर्ट्रेट्स को कंपेयर करोगे definitely Nothing is the better. जहाँ पर पीछे का बैकग्राउंड देखोगे तो एच डी आर अच्छी तरीके से काम कर रहा है एंड बहुत ज़्यादा रिलायबल है। नथिंग क्या है ना, उसकी जो रिलायबिलिटी है, बट रेडमी क्या है ना, पाँच छः बार जो है अच्छा परफॉर्म करेगा, मोस्ट ऑफ द टाइम वो नहीं करेगा। बट क्या है इस नथिंग के साथ क्या है, eight out of ten time जो है अच्छा काम कर लेगा। फ्रंट कैमरा दोनों का ही अच्छा है, दोनों का सच जो है एवरेज आप कह सकते हैं, अच्छा मतलब क्या बहुत अच्छा तो नहीं है। तो अगर कंपेयर करते हो आप दोनों का फ्रंट कैमरा, तो एक में थोड़ा सा रेडिश स्किन टोन ज़्यादा आता है जो कि है रेडमी का Note 12 Pro, and Nothing की बात करोगे तो थोड़ा सा येलोइश स्किन टोन आता है। आ, तो दोनों का ही मुझे ऐसा जो है एक्यूरेट दोनों का ही नहीं लगता है फ्रंट कैमरा का जो skin tone. And back camera की बात करोगे तो दोनों मोर और लेस सिमिलर, दोनों का ही जो है ऑलमोस्ट सिमिलर ही जो है ब्रॉड डे लाइट कंडीशन में जो दोनों ही ऑलमोस्ट सिमिलर परफॉर्म कर जाते हैं, ज़्यादा कंसिस्टेंट है नथिंग। एंड अगर नाइट टाइम इमेजेस की बात करोगे तो मुझे ना पर्सनली इस बार जो है Redmi Note 12 Pro थोड़ा सा ज़्यादा पसंद आया है। नथिंग का भी अच्छा है, नथिंग में क्या है थोड़ा सा ग्रीन टिंट आता है एंड नॉइज़ थोड़ा सा ज़्यादा है, एंड वेरएज ये थोड़ा सा जो मुझे जो है नॉइज़ कम लगता है एंड वो ग्रीन टिंट इतना ज़्यादा रेडमी के Note 12 Pro में नाइट इमेजेस में नाइट मोड में देखने के लिए वो नहीं है।
नेक्स्ट अगर हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं यहाँ पर, तो आउटडोर विजिबिलिटी जो है ना, तो वो रेडमी की ज़्यादा अच्छी है। तो वहाँ पर ओवर थाउजेंड निट्स की ब्राइटनेस देखने के लिए मिलती है। नथिंग पता नहीं क्यों उसने जो है ब्राइटनेस को कहाँ पर 700 या 800 पे जो है लॉक करके रखा है निट्स पे। एंड अगर मैं डिस्प्ले टेक की बात करूँ तो वहाँ पर भी जो है रेडमी बेटर है, क्योंकि टेन बिट एमोलेड डिस्प्ले है, H D R ten and Dolby Vision का सपोर्ट है। एंड ये जो एच डी आर टेन और डॉल्बी विजन वो नेटफ्लिक्स में दिखता है, सेम चीज़ आपको नथिंग में भी मिलेगी। एच डी आर टेन का सपोर्ट तो है बट वो नेटफ्लिक्स में दिखता नहीं है। इवन अगर आप यूट्यूब में भी H D R sixty F P S four K videos को चलाओगे तो वो अटक अटक के चलता है, बट जो रेडमी का Note 12 Pro है वो ईजीली चला सकता है एंड उसमें कोई दिक्कत नहीं है। एंड आप साइड बाय साइड दोनों को देख रहे हो एंड आप आ, को दिख रहा होगा यहाँ पर कौन सा बेटर डिस्प्ले है। तो मुझे तो इस बार रेडमी का डिस्प्ले बेटर लगा कंपेयरिंग टू नथिंग।
नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो बैटरी लाइफ एंड चार्जिंग का क्या जो है सिचुएशन, तो वहाँ पर Redmi Note 12 Pro better आपको दिखेगा, जहाँ पर उसकी बैटरी बैकअप भी अच्छी है, फाइव थाउजेंड मिली एम्पेयर्स की बैटरी है, सिक्सटी सेवन वोट का चार्जर इन द बॉक्स देखने के लिए मिलता है, वेयरएज नथिंग में वो देखने के लिए नहीं मिलता है। बट नथिंग में एक थिंग है कि आप wireless charging, reverse wireless charging कर सकते हैं। एंड चार्जिंग स्पीड आप कौन सा जो ब्रिक यूज़ कर रहे हैं नथिंग के लिए उसके ऊपर डिपेंडेंट है। एंड ऑफिशियल करोगे तो आई थिंक वो बेटर रहेगा। एंड ऑफिशियल नहीं भी कर रहे हो तो कोई पीडी चार्जर ले लेना सैमसंग का या वन प्लस का, लोग बहुत पूछते हैं कौन सा लेना है, तो वन प्लस का या जो पीडी चार्जर है या जो सैमसंग का पीडी चार्जर है, एंड उसमें जो केबल है ना वो नथिंग के साथ जो केबल आया है ना उसका इस्तेमाल कर लेना, तो चार्जिंग स्पीड अच्छी हो जाती है। एंड बैटरी बैकअप आपको वो किसी सॉफ्टवेयर अपडेट में अच्छी होती है, किसी में कम हो जाती है, ये देखने के मिलता है नथिंग में। तो कंपेयर टू that battery की backup I think Redmi Note 12 Pro में आपको बेटर मिलेगी एंड बेटर क्योंकि चार्जर इन द बॉक्स है तो वो पॉइंट uh, जो है रेडमी को जाता है। एंड आगे मैं प्रोसेसर की अगर बात करूँ तो Dimensity one zero eight zero versus Snapdragon seven seventy eight दोनों ही फास्ट है, दोनों ही अच्छा रिलायबल है अंडर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। ये दोनों जो चिपसेट है वो अच्छा आपको परफॉर्मेंस निकाल के देगी, तो ऐसा कोई दिक्कत नहीं आएगी डे टू डे टास्क में। इवन गेमिंग में भी स्मूथ में एक्सट्रीम का ऑप्शन मिल जाता है दोनों में ही है। दोनों का ही थोड़ा सा मुझे स्मूथ नहीं लगता है, दोनों का ही जो अच्छा है सिक्सटी एफ पी एस चिपक के तो नहीं देगा, बट वो एक स्मूथनेस जो आती है गेम को खेलने में, वो जो फ्लैगशिप में देखने के लिए मिलता है एट सेवेंटी में या उससे भी हायर रेंज में, तो वो कहीं ना कहीं वो एक दिक्कत मुझे आती है, जो कि नाइन ट्वेंटी में आई थिंक बेटर था, वो ten eighty one zero eight zero Dimensity में वो कैसा है। एंड स्नैपड्रैगन सेवन सेवेंटी एट में वो हमेशा ही था जहाँ पर वो स्मूथनेस थोड़ी सी नहीं दिखती है, एंड उसीलिए मैं कहता था कि नाइन ट्वेंटी बेटर है, but nine twenty and one zero eight zero में ज़्यादा फ़र्क नहीं है, बट वही सेम जो है वो स्मूथनेस मुझे नज़र नहीं आती है कहीं ना कहीं। कुछ और जो छोटे मोटे चीज़ों के बारे में अगर मैं बात करूँ तो डुअल स्टीरियो स्पीकर्स का परफॉर्मेंस किस किसका अच्छा है, दोनों का ही आई थिंक अच्छा देखने के लिए मिलता है। एज सच किसी को ज़्यादा अच्छा किसी को कम बुरा ऐसा कुछ नहीं कह सकते हैं, तो दोनों का स्टीरियो स्पीकर का एक्सपीरियंस अच्छा है। हैप्टिक फीडबैक नथिंग का हैप्टिक फीडबैक अच्छा है, एंड यहाँ पर आ, दूसरे फीचर जैसे ग्लिफ इंटरफेस जैसे फीचर्स भी देखने के लिए मिल जाते हैं जो हैप्टिक के साथ जो है अच्छा इन्होंने जो है ऑप्टिमाइज़ करके दिया है। तो हैप्टिक फीडबैक मैं नथिंग को दूंगा वो वाला पॉइंट। एंड करियर एग्रीगेशन दोनों का ही अच्छा नहीं है। पहले नथिंग का करियर एग्रीगेशन अच्छा देखने के लिए मिलता था, बट अभी जो है एवरेज ही हो चुका है, एंड इसका भी एवरेज है, यहाँ पर टू सी ए का ही सपोर्ट देखने के लिए मिलता है दोनों में ही। एंड एज सच नेटवर्क को रिलेटेड कोई इशू नहीं है, आउट ऑफ द बॉक्स दोनों ही जो आपको फाइव जी मिल जाएंगे, तो दोनों का ही फाइव जी एकदम रेडी है, आप निकालो एंड यूज़ करो। एंड नेक्स्ट जो मैं बात करूँगा ना सॉफ्टवेयर के बारे में, तो सॉफ्टवेयर में definitely Nothing is a winner, जहाँ पर ये स्टॉक एंड्रॉयड है एंड बहुत ज़्यादा पिक्सल जैसा आपको जो है फीलिंग दे जाएगा, एंड पिक्सल जैसा ही यूआई पूरा निकाल के दिया है। एंड बहुत सारे पिक्सल जैसे फीचर्स भी थोड़े बहुत है, जैसे कि फ्लिप टू ग्लिफ, एक्चुअल में जो न, जो आप पिक्सल अगर यूज़ करते हो तो वहाँ पर फ्लिप टू सिश करके जो एक ऑप्शन है, जहाँ पर आप फ्लिप करोगे तो वो साइलेंट चला जाएगा, एंड उसी को उन्होंने इम्प्लीमेंट करा हुआ है। एंड नोटिफिकेशन टॉगल वगैरह वो सब कुछ देखने के लिए मिलता है। ग्लिफ इंटरफेस में बहुत ज़्यादा अच्छा ऑप्टिमाइज्ड है with the ring tones and the glyph lights, ये सब कुछ देखने के लिए मिलता है। तो ये सारे प्रीमियम फीचर्स है। अगर आपको अच्छा सॉफ्टवेयर चाहिए होता है तो डेफिनेटली डेफिनेटली नथिंग आपके लिए एक ऑप्शन है। तो सॉफ्टवेयर में Nothing is a winner, build quality में Nothing is a winner, camera में भी Nothing is a winner, and खाली बैटरी एंड चार्जिंग में मैं नोट को प्रेफर करूँगा। एंड सॉफ्टवेयर में भी मैंने बताया कि नथिंग इज़ अ विनर। तो यहाँ पर clearly I think Nothing is the clear recommendation under twenty five thousand. अगर आपको वो सेल में मिलता है उस प्राइस पॉइंट में तो Nothing is a clear winner. दोनों में black and blue, black and white में अगर कंफ्यूजन है तो नथिंग का वाइट सबसे ज़्यादा प्रीमियम दिखता है। तो क्लियर आंसर आपके लिए, तो नथिंग आपको परचेस करना है यहाँ पर। वीडियो पसंद आई लाइक करो, नहीं पसंद आई दो बार डिसलाइक कर लेना। चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलता हूँ नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक देखते रहिए।